नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है 16 AUGUST 2020 और 16 AUGUST 2020 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय वाघा बॉर्डर के बाद देश में कहाँ पर मध्य रात्रि में झंडा फहराया जाता है जो कि बिहार का एक स्थान है? तो दोस्तों बिहार के पूर्णिया जिला में, ठीक है, बिहार के पूर्णिया जिला में एक ऐसा स्थान है जहाँ पे वाघा बॉर्डर के बाद में दूसरा यह ऐसा स्थान है जहाँ पे मध्य रात्रि को तिरंगा फहराया जाता है। तो बी ऑप्शन इसका सही हो गया। बिहार के पूर्णिया के झंडा चौक पर सन 1947 में आज़ादी के बाद से ही 14 अगस्त की रात बारह बज के एक बारह बज के एक मिनट पे जैसे ही तारीख 15 अगस्त होती है यहाँ ध्वजारोहण किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय वाघा बॉर्डर के बाद देश में यह दूसरा ऐसा जगह है जहाँ मध्यरात्रि में तिरंगा फहराया जाता है और यह परंपरा आज़ादी के बाद से ही चल रही है। आज़ादी की घोषणा होने के ठीक बाद अधिवक्ता रामेश्वर प्रसाद सिंह के द्वारा सबसे पहले यहाँ तिरंगा फहराया गया था। अब दोस्तों ये है पूर्णिया जिला का, तो चलिए पूर्णिया के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा पूर्णिया जिला का एरिया, ठीक है। पूर्णिया जिला देखिए किस किस जिला से सट रहा है, तो देखिए किशनगंज है, अररिया है, मधेपुरा है, भागलपुर है और कटिहार है, ठीक है। और पूर्णिया जिला के साथ साथ एक प्रमंडल भी है, ठीक है। और पूर्णिया जिला का मुख्यालय पूर्णिया में ही है। पूर्णिया प्रमंडल के अंतर्गत अररिया, कटिहार, किशनगंज और पूर्णिया जिला आता है। क्षेत्रफल की बात किया जाए तो पूर्णिया जिला का क्षेत्रफल 3229 वर्ग किलोमीटर हो गया। जनसंख्या हो गया बत्तीस लाख चौंसठ हजार छः सौ उन्नीस व्यक्ति। जनसंख्या गणत 1011 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है और साक्षरता दर है इक्यावन दशमलव जीरो आठ प्रतिशत। लिंगानुपात नौ सौ इक्कीस महिला प्रति एक हजार पुरुष हो गया। और यहाँ का प्रमुख फसल जूट, धान और गेहूं है। और पूर्णिया पूर्वोत्तर बिहार का सबसे बड़ा नगर है। बिहार में जूट की खेती सबसे अधिक पूर्णिया जिला में होती है। बिहार में सबसे कम साक्षर राज्य, साक्षर जिला जो है ये पूर्णिया है, पूर्णिया ही है, जिसका साक्षरता दर देख सकते हैं आप लोग इक्यावन दशमलव जीरो आठ प्रतिशत है। और पूर्णिया जिला दोस्तों सत्रह सौ सत्तर इकहत्तर में सन्यासी विद्रोह का केंद्र था। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बिहार के किस बीएसएफ जवान को मरणोपरांत वीरता पदक से सम्मानित किया गया है? तो मरणोपरांत वीरता पदक से सम्मानित किए गए हैं विनय प्रसाद जी। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। इमेज में देख सकते हैं, यही है विनय प्रसाद जी। और शहीद विनय प्रसाद छपरा के रहने वाले थे। वे बीएसएफ की उन्नीसवीं बटालियन में भारत पाकिस्तान सीमा पर तैनात थे। 15 जनवरी 2019 को विनय प्रसाद ने भारत पाकिस्तान सीमा पर न केवल दुश्मनों के मंसूबों को नाकाम कर दिया था, बल्कि अपनी जान की परवाह किए बगैर पाकिस्तानी फायरिंग का मुंहतोड़ जवाब दिया था। इसी क्रम में वह साहस और वीरता का प्रदर्शन करते करते शहीद हो गए थे और इन्हें दोस्तों सम्मानित किया गया है वीरता पदक से। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, हाल ही में शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी रैंकिंग में बिहार में स्थित किस केंद्रीय विश्वविद्यालय को देश में पंद्रहवां स्थान मिला है? तो हाल ही में शिक्षा मंत्रालय के द्वारा रैंकिंग जारी किया गया है केंद्रीय विश्वविद्यालयों का, और उस केंद्रीय विश्वविद्यालय की रैंकिंग में बिहार के दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय को देश में पंद्रहवां स्थान मिला है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। इमेज में देख सकते हैं central university of south Bihar, ठीक है। और बिहार के महात्मा गांधी केंद्रीय विश्वविद्यालय जो कि मोतिहारी में है, तो इसको देश में तेईसवां स्थान मिला है, ठीक है। और दोस्तों राज्य में दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय प्रथम स्थान पे, यानी बिहार में इसका स्थान प्रथम आ गया है और बिहार में दूसरे स्थान पे भी है, ये है महात्मा गांधी केंद्रीय विश्वविद्यालय। और अगर पूरे देश की बात किया जाए तो पूरे देश में पंद्रहवां स्थान मिला है दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय को और तेईसवां स्थान मिला है महात्मा गांधी केंद्रीय विश्वविद्यालय मोतिहारी को। राज्य में दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय प्रथम स्थान पे है और महात्मा गांधी केंद्रीय विश्वविद्यालय मोतिहारी दूसरे स्थान पे है। शिक्षा विभाग ने देश के विभिन्न राज्यों में स्थित 40 केंद्रीय विश्वविद्यालयों की ग्रेडिंग और स्कोरिंग पर विस्तृत अध्ययन के बाद यह रैंकिंग लिस्ट जारी किया है। दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय को 100 में से तिरसठ अंक प्राप्त हुआ है तथा महात्मा गांधी केंद्रीय विश्वविद्यालय मोतिहारी को 100 में से उनसठ अंक प्राप्त हुआ है। 90 प्रतिशत अंक के साथ दिल्ली स्थित जामिया मिलिया इस्लामिया को पहला स्थान मिला है। अरुणाचल प्रदेश के राजीव गांधी विश्वविद्यालय को तिरासी प्रतिशत अंक के साथ दूसरा स्थान मिला है और जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय को बिरासी प्रतिशत अंक के साथ तीसरा स्थान मिला है। अगला प्रश्न है, चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा कितने कोरोना योद्धाओं योद्धाओं को सम्मानित किया गया है? तो 80 कोरोना योद्धाओं को सम्मानित किया गया है, ये ऑप्शन इसका सही हो गया। और इन कोरोना योद्धाओं में doctors, paramedical staff, nursing staff, plasma donor को शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र दिवस के अवसर पर बिहार के मनीष मधुकर को राष्ट्रपति के द्वारा सम्मानित किया गया है, तो वे बिहार के किस जिला के रहने वाले हैं? तो दोस्तों मनीष मधुकर जो है दोस्तों ये बिहार के वैशाली जिला के रहने वाले हैं। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। इमेज में देख सकते हैं यही है मनीष कुमार, मनीष मधुकर। और कोरोना के बीच जान की परवाह किए बिना आम लोगों के बीच उत्कृष्ट कार्य के लिए इन्हें सम्मानित किया गया है। मनीष मधुकर दिल्ली में कम्युनिटी पुलिसिंग सेल में इंचार्ज हैं और सत्तासी हजार पुलिसकर्मियों में तीन पुलिसकर्मी का चयन हुआ है, जिसमें से एक बिहार के मनीष मधुकर भी हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार विधानसभा चुनाव में भाजपा की तरफ से बिहार का चुनाव प्रभारी किसे बनाया गया है? तो देवेंद्र फडणवीस को, ठीक है, जो कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री भी हैं। और ये इमेज में देख सकते हैं, यही है देवेंद्र फडणवीस जो कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री थे। और देवेंद्र फडणवीस चुनाव प्रभारी प्रभारी के रूप में भाजपा के प्रचार, टिकटों के बंटवारे सहित चुनाव के तमाम पहलुओं पर अन्य नेताओं से समन्वय बनाएंगे। और महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री है देवेंद्र फडणवीस, वे भूपेंद्र यादव के साथ काम करेंगे जो कि पिछले पाँच सालों से बिहार में भाजपा के प्रभारी हैं और महाराष्ट्र चुनाव में भी अपनी जिम्मेदारी निभा चुके हैं। देवेंद्र फडणवीस के देवेंद्र फडणवीस के द्वारा ही महाराष्ट्र में छठ पूजा के अवसर पर दो दिन का सरकारी छुट्टी का घोषणा किया गया था। देवेंद्र फडणवीस का महाराष्ट्र के बाहर काम करने का यह पहला अनुभव है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में बिहार के कृष्ण विज्ञान केंद्र के द्वारा कब से कब तक are do you know programme का आयोजन किया जाएगा? तो are do you know programme का आयोजन किया जाएगा 20 से 22 अगस्त तक। B option sorry A option इसका सही हो गया। इस कार्यक्रम के तहत ऑनलाइन छात्रों को विज्ञान सिखाया जाएगा और यह इलेक्ट्रॉनिक विषय पर आधारित है। अब देखिए ये are do you know क्या है, ठीक है। तो are do you know एक मुक्त स्रोत कंप्यूटर हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर कंपनी है तथा एक परियोजना भी है जो माइक्रो कंट्रोलर किट तथा सिंगल बोर्ड माइक्रो कंट्रोलर बनाती है। इस परियोजना के अंतर्गत निर्मित वस्तुएं, किट, बोर्ड आदि पूरे विश्व भर में मुक्त स्रोत हार्डवेयर और मुक्त स्रोत सॉफ्टवेयर के रूप में वितरित किए जाते हैं। ये बोर्ड बहुत सस्ते तथा डिजिटल कंट्रोल के लिए उपयोगी है। और यह जो परियोजना है दोस्तों 2003 में इटली में आरंभ किया गया था। तो दोस्तों ये था आज का करंट अफेयर्स। चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला प्रश्न, बिहार के स्पेशल टास्क फोर्स के लिए कहां पर ट्रेनिंग सेंटर बनाया जा रहा है जहां 2021 से ट्रेनिंग शुरू होगा? तो बोध गया में, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। और रिवीजन का दूसरा प्रश्न था, हाल ही में किस जिला में धनवंतरी चलंत अस्पताल नामक टेस्टिंग लैब की शुरुआत पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर किया गया है? तो बक्सर और भागलपुर में। तो सी ऑप्शन इसका सही हो गया, उपयुक्त दोनों। और आज का रिवीजन का प्रश्न है दोस्तों, बिहार के किस जिला में प्रवासी पक्षियों के अनुश्रवण को लेकर bird ringing and monitoring centre का स्थापना किया जाएगा? और आज का दूसरा प्रश्न है, हाल ही में बिहार सैन्य पुलिस वन पटना के द्वारा पाइप बैंड द्वारा कहां पर म्यूजिकल बैंड का आयोजन किया गया है, जिसका प्रसारण दूरदर्शन पर किया गया है? तो दोस्तों इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो खबरी एप्लीकेशन पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे प्रतिदिन शाम में इस वीडियो का ऑडियो अपलोड किया जाता है, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। खबरी एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।
और आप डायरेक्ट प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ऑडियो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, वहाँ पे ढेर सारा GK, GS, current affairs, news वगैरह आपको ऑडियो वर्जन में मिल जाएगा, जिसे सुनकर आप पढ़ाई कर सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।